तो और भाई लोग क्या हाल चाल, होप सभी एकदम बढ़िया होंगे यार, फर्स्ट क्लास। तो फाइनली गाइस लेके आया हूँ miui 12 के ऊपर टॉप 2 थीम जो अपने Xiaomi and Poco device पे अप्लाई करने के बाद आपका Xiaomi का जो लुक होगा वो यहाँ पे टोटली डिफरेंट सा होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ऑल राइट गाइस, हमारी पहली थीम अप्लाई हो चुकी है एंड इसकी आइकन्स पैक की बात करें तो काफ़ी डिफरेंट सा हमें आइकन्स पैक देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही में इस थीम में सेटिंग्स ऐप देखते हो तो देखो आप लोग को कुछ इस तरीके से इसकी सेटिंग्स ऐप भी देखने के लिए मिल जाता है। काफ़ी ज़्यादा चेंज किया गया है। एंड गाइस इसमें जो जेस्टर बटन है उसको भी चेंज कर दिया गया है। एंड यहाँ पे अबाउट फोन में आते हैं तो आप लोग को कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल कर दीजिएगा। तो फटाफट से डायलर ऐप को भी देख लेते हैं। तो देखो आप लोग को कुछ इस तरीके से डायलर ऐप भी देखने के लिए मिल जाता है। काफ़ी कूल सा यहाँ पे डायलर ऐप की डिजाइनिंग भी बनाई गई है।
और
दोस्तों यहाँ पे अगर इस थीम में मैसेजेस ऐप को देखोगे तो देखो सेम टू सेम आप लोग को डायलर ऐप की तरह ही देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लगता है गाइस इस तरीके से मैसेजेस ऐप भी। और साथ ही में अगर इस थीम में लॉक स्क्रीन की बात की जाए तो देखो लॉक स्क्रीन आप लोग को कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है। एंड इस वाले एरो के ऊपर आप क्लिक करते हो नीचे के साइड में तो यहाँ पे आप लोग को कुछ कंट्रोलर मिलेंगे जो कि आप लॉक स्क्रीन से एक्सेस कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो चार्जिंग एनिमेशन है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लगता है जब आप अप्लाई करते हो इस थीम को। एंड गाइस यहाँ पे अगर इसकी कंट्रोल सेंटर की बात की जाए तो देखो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कलरफुल बनाई गई है जो कि आप देख सकते हो। और साथ ही में नोटिफिकेशन की बात की जाए तो ये भी आप लोग को सेम वॉलपेपर के साथ देखने के लिए मिल जाता है। तो इस थीम की नेम की बात करें तो देखो इस थीम का नेम है प्रोफेसर। और गाइस इसकी बूट एनिमेशन जो है आप लोग को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो गाइस आप लोग को इसकी बूट एनिमेशन कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और हमारे सेकेंड थीम जो है वो भी अप्लाई हो चुकी है। तो फटाफट से गाइस बात कर लेते हैं इस थीम की नेम की। तो देखो इस थीम का नेम है स्लेबस बीटा। बस इतना आप लोग को टाइप करना होगा और ये थीम स्टोर में मिल जाएगा। तो बात कर लेते हैं इसकी होम स्क्रीन के यूआई से। तो देखो इसकी होम स्क्रीन का जो यूआई है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम एंड मिनिमल सा लुक देता है गाइस। और साथ ही में सेटिंग्स ऐप की बात करें तो देखो यहाँ पे काफ़ी कूल सा वॉलपेपर के साथ जो Background में आप लोग को वॉलपेपर मिलती है। एंड यहाँ पे जो शैडो प्रीसेट मिलते हैं आप लोग को ये आईफोन से मैच करता है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा इसका settings app and dialer app की बात करें तो देखो इस थीम की डायलर ऐप भी काफ़ी कमाल सी है जो कि आप देख सकते हो। इसकी भी वॉलपेपर सेम है, लेकिन गाइस इसकी जो नंबर है काफ़ी यूनिक सा लगता है। और साथ ही में मैसेजेस ऐप की हम बात करें तो ये भी आप लोग को सेम सेटिंग्स ऐप की तरह ही देखने के लिए मिल जाता है, काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। और यहाँ पे लॉक स्क्रीन की जब हम बात करते हैं तो काफ़ी एक्स्ट्रा फीचर हमें देखने के लिए मिल जाता है, जो कि गाइस आप देख सकते हो साइड में आप लोग को इतने सारे एप्लीकेशन दिए गए हैं जो आप लॉक स्क्रीन से एक्सेस कर सकते हो। और दोस्तों इतना ही नहीं, आप लोग को और भी फीचर देखने के लिए मिलता है, जैसे कि मोबाइल डेटा, वाईफाई, ब्लूटूथ वगैरह वगैरह। और यहाँ पे अगर डेट एंड टाइम के ऊपर भी क्लिक करोगे तो काफ़ी अच्छी एनिमेशन के साथ हमें क्लॉक विजिट देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही में यहाँ पे वेदर के ऊपर क्लिक करते हो तो आप लोग के सामने फुल डिटेल्स में देखने के लिए मिल जाएगा। सो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग। और साथ ही में गाइस यहाँ पे जो चार्जिंग एनिमेशन वगैरह है इसकी वो भी काफ़ी ज़्यादा कूल सा है। और साथ ही में आप लोग को जो नीचे के साइड में कैलेंडर भी देखने के लिए मिल जाता है। सो इसकी चार्जिंग एनिमेशन स्लो फास्ट वगैरह भी शो करता है। और दोस्तों यहाँ पे लॉक स्क्रीन में स्लाइड अप करके जब आप फ़ोन को अनलॉक करते हो तो यहाँ पे भी एक ग्रीन सिग्नल शो करता है। तो फटाफट से बात कर लेते हैं इसकी कंट्रोल सेंटर की। तो देखो इसकी भी कंट्रोल सेंटर काफ़ी अच्छे ट्रांसपेरेंट के साथ हमें देखने के लिए मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा कलरफुल है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। और सबसे अच्छी थीम आपको कौन सी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and good bye.